हेलो नमस्ते साथियों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel digital Sahayata पर। तो साथियों, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण के अंतर्गत जिन लाभार्थियों ने 2023-24 के अंतर्गत इस योजना का लाभ लेने के लिए आवेदन दिया था, ऐसे लाभार्थी ऑनलाइन करने के बाद अपनी जो हाउस स्टेटस है उसे आधार नंबर के माध्यम से कैसे पता लगा सकते हैं कि उनके खाते में जो है पैसे कब तक क्रेडिट होंगे, उनका जो हाउस है वो सेंक्शन हुआ है या फिर नहीं, जियो टैगिंग के लिए अप्रूवल मिली है या फिर नहीं, पूरी प्रक्रिया वीडियो में बताऊंगा, तो वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। और साथियों, यहां पर मैं आप लोगों को लाइव आधार नंबर से जो डेटा है उसे भी निकाल कर दिखाऊंगा। बहुत बड़ी अपडेट जो है वेबसाइट पर हो चुकी है। अब लाभार्थी आधार नंबर के माध्यम से अपने PM आवास योजना ग्रामीण की ऑनलाइन आवेदन करने के बाद जो स्थिति होती है, यानी कि दोस्तों जो स्टेटस चेक होती है, उसे आसानी से कर सकते हैं। तो चलिए साथियों, वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट करते हैं, अगर हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें ताकि इस प्रकार के कोई भी वीडियोस हम कभी भी अपलोड करें तो सबसे पहले जानकारी आपको मिल सके। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, हम लोग प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण के ऑफिशियल पोर्टल है, जहां पर फिजिकल प्रोग्रेस रिपोर्ट यानी कि दोस्तों जो फाइनेंशियल ईयर होती है उसमें कहाँ कौन से स्टेट में कितने फंड रिलीज हुए हैं, लाभार्थियों को कितने जो है आवास मिले हैं, अभी तक कितने लाभार्थियों का हाउस सेंक्शन हुआ है, कितने लाभार्थियों के खाते में पहली किस्त ट्रांसफर की गई है, इससे संबंधित सारी डेटा यहाँ पर जो है शो की जाती है। लेकिन दोस्तों हमें जो है ऑनलाइन आवेदन करने के बाद जो स्टेटस है उसे चेक करना है। तो साथियों हमें जो है सिंपली जो लाभार्थियों का स्टेटस है उसे चेक करने के लिए जो सर्च बेनिफिशियरी डिटेल्स का ऑप्शन पर आना होगा। यहाँ पर आने के बाद दोस्तों यहाँ पर मैं आप लोगों को सबसे पहले तो जो डिटेल्स है वो दिखाना चाहूँगा। देख सकते हैं कि यहाँ पर जब लाभार्थी आकर जो बेनिफिशियरी स्टेटस को चेक करने जाते हैं तो सिर्फ उन्हें जो है रजिस्ट्रेशन नंबर का ही ऑप्शन मिल रहा था। दोस्तों मैं यहाँ पर आप लोगों को दिखाना चाहूँगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं जो रजिस्ट्रेशन नंबर है वो एंटर करने के लिए कहा जा रहा है और उसके बाद जैसे आप सबमिट बटन पर क्लिक करेंगे तो आपका जो डेटा है वो यहाँ पर पब्लिश हो जाएगी और आप आपसे चेक कर पाएंगे। लेकिन दोस्तों काफ़ी सारे जो लाभार्थी हैं उन्हें वो कमेंट करके हमें ये पूछ रहे थे कि क्या वो आधार नंबर के माध्यम से अपने जो आवेदन की स्थिति है उसका पता लगा सकते हैं, उनका जो हाउस स्टेटस है वो क्या है उसका पता लगा सकते हैं। तो साथियों इसी के विषय में आज के इस वीडियो में बात करूंगा और किस तरीके से जो लाभार्थी हैं वो आधार नंबर के थ्रू जो है इसे चेक कर सकते हैं, पूरी प्रक्रिया बताऊंगा, तो वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। साथियों यहाँ पर मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि PM आवास योजना ग्रामीण के पोर्टल पर लाभार्थी अगर स्टेटस को चेक करना चाहते हैं तो उन्हें रजिस्ट्रेशन नंबर का ही सहारा लेना होगा। वो रजिस्ट्रेशन नंबर के माध्यम से ही स्टेटस को चेक कर सकते हैं। दोस्तों काफ़ी सारे स्टेट गवर्नमेंट के तरफ से अब ये फैसिलिटीज़ लाभार्थियों को दे दी गई है। लाभार्थी अब अपने आधार नंबर के माध्यम से ही बेनिफिशियरी स्टेटस का पता लगा सकते हैं। दोस्तों उन्होंने जो पंजीकरण PM आवास योजना ग्रामीण के लिए किया था आ, तो दोस्तों उनका जो हाउस स्टेटस है वो क्या है। अब दोस्तों डेमो के तौर पर मैं आप लोगों को ओडिशा गवर्नमेंट का जो रूरल हाउसिंग ऑफिशियल वेबसाइट है उसे यहाँ पर ओपन कर लेता हूँ और उसके बाद यहाँ पर मैं आप लोगों को शो कर देता हूँ। यहाँ पर दोस्तों तीन ऑप्शन दिए गए हैं जो कुछ इस प्रकार से उड़िया लैंग्वेज में जो है लिखा गया है। लेकिन दोस्तों हमें सिंपली जो है थर्ड ऑप्शन पर क्लिक करना है और जैसे हम लोग थर्ड ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो जो वर्क ऑर्डर से संबंधित डिटेल्स है, यानी कि दोस्तों बेनिफिशियरी डिटेल, वो कुछ इस प्रकार से हमारे सामने निकल कर आएगी, जिसमें हमें सिंपली दोस्तों ये जो बॉक्स है इसमें अपना आधार नंबर को एंटर करना है। आधार नंबर को जैसे ही साथियों जो ओडिशा के लाभुक है वो एंटर करते हैं और व्यू के डिटेल पर क्लिक करते हैं तो उनके सामने जो बेनिफिशियरी Status है और उसके बाद जो वर्क ऑर्डर है वो कुछ इस प्रकार से ओपन हो जाएगी। वहाँ पर दोस्तों आपको सारी डिटेल्स देखने को मिल जाती है कि आपका जो हाउस है वो कब सेंक्शन हुआ था, कब पंजीकरण हुआ था, अभी जो Status है वो क्या है, कब तक आपका जो हाउस है वो सेंक्शन किया जाएगा और अगर वर्क ऑर्डर जारी कर दिया गया है तो दोस्तों आपको कब तक आपके खाते में पैसे मिलेंगे। तो दोस्तों सिर्फ ओडिशा ही नहीं, काफ़ी सारे स्टेट के तरफ से दोस्तों इसी प्रकार से जो है अपने स्टेट के लाभार्थियों के लिए जो है फैसिलिटी दी गई है आधार नंबर के माध्यम से। वेस्ट बंगाल का लाभार्थी भी दोस्तों इसे अपने मोबाइल के माध्यम से चेक करते हैं। बाकी उत्तर प्रदेश में भी इससे संबंधित अपडेट की गई है, बिहार के लाभार्थी भी चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों इसे चेक करने के लिए सिंपली आपको सर्च कर लेना होगा गूगल पर रूरल हाउसिंग। ये दोस्तों जो आपको टेक्स्ट देखने को मिल रहा है दोस्तों, इसे सिंपली जो है आपको सर्च करना है और उसके बाद आपको अपना जो स्टेट का नेम है दोस्तों उसे यहाँ पर फिलअप कर देना है। स्टेट के नेम को आप जैसे ही फिलअप करेंगे साथियों तो आपके सामने ऑफिशियल वेबसाइट कुछ इस प्रकार से ओपन हो जाएगी, जहां पर आपको क्लिक करते ही आपकी जो आधार नंबर एंटर करने का जो ऑप्शन है वो वहाँ पर ओपन हो जाएगा। आप जैसे आधार नंबर डालेंगे तो दोस्तों आपका जो बेनिफिशियरी Status है वो ओपन हो जाएगा। तो साथियों कुछ अपडेट PM आवास योजना ग्रामीण के अंतर्गत निकल कर आया। अगर आप सभी को जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिए और इस प्रकार के और भी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।